देश की राजधानी दिल्ली के जंतर मंतर पर तकरीबन एक महीने से महिला पहलवानों का धरना प्रदर्शन जारी है। यह धरना दिया जा रहा है बीजेपी से सांसद और डब्ल्यूएफआई के अध्यक्ष रहे बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ। दरअसल महिला पहलवानों ने यहां पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है बृजभूषण शरण सिंह पर और उनका साफ तौर पर कहना है कि जब तक सभी पदों से बृजभूषण को बर्खास्त नहीं किया जाता है और जब तक बृजभूषण की गिरफ्तारी नहीं हो जाती है तब तक वह अपने धरना प्रदर्शन को ऐसे ही जारी रखेंगे। इसी बीच देखा जाए तो बृजभूषण को लेकर तमाम खुलासे भी हो रहे हैं। इस खास रिपोर्ट के जरिए आपको बताने जा रहे हैं कि अब बृजभूषण शरण सिंह ने अपने बेटे प्रतीक को लेकर खुलासा किया है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. दरअसल prateek bhushan गोंडा से विधायक हैं और प्रतीक भी अपनी बात रखते हुए नजर आए हैं जब बृजभूषण पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए गए थे। फिलहाल देखा जाए खाप पंचायत भी मैदान में है। 23 अप्रैल के दिन इस धरना प्रदर्शन की शुरुआत हुई थी और अब देखा जाए तो खाप पंचायत भी यहां पर लगातार अहम ऐलान कर रही है। आपको जानकारी दे दें कि यहां पर महिला पहलवानों को तमाम विपक्षी दलों का समर्थन मिल रहा है और तमाम विपक्षी दलों का यही कहना है कि अब बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ जल्द से जल्द कार्रवाई और तेज की जानी चाहिए और गिरफ्तारी होनी चाहिए। ऐसे में देखा जाए तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और बीजेपी से राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को लेकर बृजभूषण का कहना यही रहा कि पार्टी आलाकमान चाहेंगे तो वह इस्तीफा दे देंगे। लेकिन अब देखा जाए तो बृजभूषण ने एक और बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने खुलासा किया है कि गृह मंत्री अमित शाह की किस तरह से मेहरबानी देखने को मिली उनके बेटे प्रतीक पर। दरअसल आपको बता दें कि बृजभूषण शरण सिंह ने हाल ही में एक और बड़ा बयान दिया है और उनके इन बयानों से सियासत तो तेज हो ही रही है, लेकिन इन बयानों के बीच उनके पुराने बयान भी लगातार वायरल हो रहे हैं। 2014 में जो लोकसभा चुनाव हुए, उन लोकसभा चुनाव का टिकट मिलने पर उन्होंने कहा था कि 2014 में हमने बहराइच में अमित शाह से कहा था कि हम चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं। तब अमित शाह ने कहा कि आपको चुनाव लड़ना है और उन्होंने अपने बेटे को टिकट मिलने की बात पर कहा कि हमने कभी भी अपने बेटे प्रतीक के टिकट की सिफारिश नहीं की, लेकिन अमित शाह ने प्रतीक को भी टिकट दिया। गोंडा से प्रतीक और बलरामपुर से पलटू राम को अमित शाह ने खुद टिकट दिया था, हमने तो कभी उनसे कोई सिफारिश तक नहीं की थी। तो फिलहाल देखा जाए यहाँ पर ये तमाम राज खुल रहे हैं। बाकी देखा जाए तो यहाँ पर तमाम तस्वीरें भी सामने आई हैं। अमित शाह और PMModi से किस तरह से उनकी मुलाकात होती रही है और इन तमाम तस्वीरों में देखने को मिला है कि prateek bhushan के साथ कितना खास बॉन्ड है पार्टी आला कमान का। तो ऐसे में देखा जाए बृजभूषण शरण सिंह का एक अलग ही वर्चस्व है पार्टी में और वहीं दावे ये भी किए जा रहे हैं कि यूपी की सियासत में वह बाहुबली कहे जाते हैं और यहाँ पर देखा जाए तो पार्टी यहाँ से उन्हें बाहर का रास्ता तक नहीं दिखा सकती है।
क्योंकि यहाँ पर पार्टी कमजोर पड़ती हुई भी देखी जा सकती है। तो फिलहाल लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए तमाम विपक्षी दल बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ उतरे हुए हैं और महिलाओं को समर्थन दे रहे हैं और लगातार अहम मांग भी कर रहे हैं। देखते हैं कि लोकसभा चुनाव में आखिरकार क्या एक बार फिर से बीजेपी जीत हासिल करती हुई नजर आएगी या फिर नहीं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।